हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? आई होप आपको मेरी रेसिपीज़ काफ़ी अच्छी लग रही होंगी। रेसिपीज़ पसंद आए तो प्लीज़ उसे लाइक और share करना ना भूलें। दोस्तों, आज फिर आपके लिए लाई हूँ बहुत ही अमेजिंग सी Recipe. स्टार्ट कर लेते हैं आज का वीडियो, बनाते हैं कुछ नया।
दोस्तों, आज की Recipe जो मैं आपके साथ share करने जा रही हूँ वो है AlooGobhiKiSabji, जिसे आज मैं अलग से टेस्ट के साथ आपको बनाना बता रही हूँ। इससे काफ़ी अच्छी बनती है और आपको ये बहुत पसंद आने वाली Recipe है। गोभी का सीज़न चल रहा है और विंटर्स में आपको गोभी की सब्ज़ी बहुत ही फ्रेश फ्रेश मिलती है, तो बहुत ही बढ़िया लगती है। यहाँ पर मैंने ली है आधा केजी के करीब गोभी और दो से तीन मीडियम साइज़ के आलू, जिन्हें मैंने इस तरह से लंबाई में कट किया हुआ है और गोभी के भी मैंने फूल जो हैं वो निकाल लिए हैं। अब हमें तड़के के लिए क्या चाहिए? टमाटर, लहसुन और प्याज। तो प्याज को मैंने यहाँ पे लंबाई में कट किया है, लगभग दो प्याज हैं ये। टमाटर और लहसुन, इनको हमें अलग से पेस्ट बनाना है, तो ये मैंने अलग रख दिए हैं। तो सबसे पहला स्टेप हमारा क्या है, हमें आलू और गोभी दोनों को बॉईल करना है। लेकिन एक ध्यान रखें, आलू को अलग से बॉईल करें और गोभी को बॉईल करने के लिए अलग बर्तन लें, क्योंकि दोनों का टेम्परेचर जो है वो अलग-अलग होता है। गोभी थोड़ा सा टाइम लेती है बॉईल होने में और वहीं आलू जो है वो भी टाइम लेता है। लेकिन हम क्या करेंगे, आलू को अलग बॉईल करेंगे ताकि दोनों जो है वो काफ़ी अच्छे से बॉईल हो सके। तो हमें क्या करना है, यहाँ पर सेवेंटी परसेंट तक हमें आलू और गोभी दोनों को ही कुक कर लेना है। यहाँ पर मैंने आलू रख दिए हैं, ये अलग बर्तन ले रही हूँ जिसमें हमें गोभी को डाल देना है। तो दोनों को ही हम चेक करते जाएंगे और हमें लगभग सेवेंटी परसेंट तक दोनों को कुक कर लेना है। तो हम इसे इसी तरह से पका लेंगे, अच्छे से बॉईल कर लेंगे। जब आपको लगे कि सेवेंटी परसेंट तक हमारी सब्जी जो है दोनों कुक हो चुकी हैं, तब हम इसे पानी से निकाल लेंगे। बीच-बीच में आप इसे हिलाते जाएं और चेक कर लें। जब आपको लगे कि बॉईल हो चुकी हैं तब इसे हमें अलग निकाल लेना है।
जब तक हमारी ये बॉईल हो रही है आलू और गोभी, तब तक हम इसके लिए मसाला जो है वो तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने लहसुन को डाल दिया है, साथ में हम प्याज को डाल देंगे और इसका पेस्ट बना लेना है हमें। इसको हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। अब हम क्या करेंगे, टमाटर इसे भी हम अच्छे से पेस्ट बनाकर रखेंगे। ग्राइंड कर लें इसे भी अच्छे से। तो ये हमारे इंग्रेडिएंट अच्छे से पेस्ट बन चुके हैं। अब हमें करनी है तड़के की तैयारी। तो हम पहले चेक कर लेते हैं कि हमारी आलू और गोभी अच्छे से पके हैं या नहीं। इधर हमारे तड़के की तैयारी ये हो चुकी है। तो जो आप अच्छे से चेक कर लें। ये देखिए, आलू भी हमारे लगभग कुक हो चुके हैं जितने हमें चाहिए, और गोभी भी उसी तरह से हमारी कुक हो चुकी है जितनी हमें ये चाहिए। आप इसे बहुत ज़्यादा ना पकाएं, नहीं तो ये बाद में और ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती है। ये देखिए काफ़ी अच्छे से कुक हो चुकी है। आलू को भी इस तरह से आप तोड़ के देख लें, ये देखिए काफ़ी आसानी से टूट रहा है, तो इट मीन्स ये भी अच्छे से कुक्ड है। अब हम क्या करेंगे, पानी इसका निकाल देंगे, स्ट्रेन आउट कर लेंगे। यहाँ मैंने डाल दिया आलू, इसमें डाल देंगे गोभी को। अब हम क्या करेंगे, अच्छे से इसका पानी जो है वो स्ट्रेन आउट कर लेंगे। थोड़ी देर वेट करेंगे कि पानी इसका पूरी तरह से निकल जाए। यहाँ मैंने लिया है पैन, पैन में डाल देंगे मस्टर्ड ऑयल। ऑयल आप अपनी चॉइस का कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हमें क्या करना है, ऑयल को अच्छे से गर्म करना है, तब इसमें डाल देना है आलू और गोभी को। अब हम क्या करेंगे, इसे पहले फ्राई करेंगे ताकि इसका जो टेस्ट है वो काफ़ी अच्छा आए। जब हम इस तरह से गोभी को फ्राई करते हैं तो इसका टेस्ट जो है वो सब्जी में काफ़ी अच्छा आता है। हल्के हल्के हाथों से चलाते जाएंगे और इसे हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है। लगभग चार से पाँच मिनट आपको लगने वाले हैं इसमें। काफ़ी अच्छे से गोभी जो है वो फ्राई हो जाएगी। आपको अच्छे से दिखने लग जाएगा कि आपकी गोभी आलू दोनों ही फ्राई हो गए हैं, क्योंकि हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा इसका।
ये देखिए, काफ़ी अच्छी सी खुशबू आने लग जाएगी। बस बीच बीच में इसी तरह से चलाते जाएं ताकि जले नहीं, आपकी सब्ज़ी अच्छे से फ्राई हो जाए। तो ये हमारी फ्राई हो चुकी है। अब हमें अगला स्टेप करना है। तो अगला स्टेप हमारा तड़का लगाने का है। तो अभी पहले क्या करेंगे, पूरी सब्ज़ी को निकाल लेंगे एक प्लेट में। सेम उसी पैन में हमें डालना है थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल। ऑयल को अच्छे से गर्म कर लें। एक पिंच हींग, आधा चम्मच ज़ीरा, जीरे को अच्छे से भून लें। फिर इसमें हम प्याज और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। आप इसके साथ ही अदरक भी डाल सकते हो अगर आप अदरक को पसंद करो, नहीं तो आप प्याज और लहसुन का पेस्ट बनाकर इस तरह से डाल लें और अच्छे से भून लें। प्याज को काफ़ी अच्छे से भूनना है जब तक कि वो ऑयल को रिलीज़ ना कर दे। अब इसमें टमाटर डाल देंगे जो हमने ग्राइंड करके रखे हैं। नमक, एक चम्मच नमक डाल रही हूँ, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। धनिया पाउडर दो चम्मच, हल्दी पाउडर एक चम्मच, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, इससे गोभी का कलर काफ़ी अच्छा आएगा। आधा चम्मच डालेंगे इसमें भुने हुए जीरे का पाउडर। सारे मसालों को अच्छे से मिला लें। डाल देंगे इसमें थोड़ा सा पानी ताकि सारे मसाले काफ़ी अच्छे से कुक हो जाएं। अब हमें इसे तब तक भूनना है जब तक कि आपकी ग्रेवी में से ऑयल जो है वो अच्छे से रिलीज़ ना हो जाए, आपका मसाला अच्छे से भुन ना जाए, तब तक हम इसे अब अच्छे से पकाएंगे। तो यहाँ मैंने ढक दिया है ताकि मसाला जो है वो काफ़ी अच्छे से पककर तैयार हो जाए। ये देखिए काफ़ी अच्छे से मसाला हमारा भुन चुका है। जैसे ही मसाला आपको अच्छे से भुना हुआ लगे कि ऑयल रिलीज़ हो चुका है, तब उसमें हम फ्राई करी हुई आलू और गोभी दोनों ऐड कर देंगे। अच्छे से मिला लें। इस तरह से सब्ज़ी बनाई हुई काफ़ी टेस्टी लगती है। गोभी और आलू का स्वाद काफ़ी अच्छा आता है, डिफरेंट आता है। आप अपने अकॉर्डिंग इसमें पानी का इस्तेमाल भी कर सकते हो। अगर चाहो कि आपको ड्राई पसंद है तो आप इसी फॉर्म में भी रख सकते हो। थोड़ी देर इसे ढककर पकाएंगे ताकि जितने भी मसाले हैं वो गोभी के अंदर अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएं, उसका टेस्ट जो है, फ्लेवर काफ़ी अच्छा आए। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ हरा धनिया।
तो लीजिए, सब्ज़ी हमारी ये कितनी बढ़िया तरीके से तैयार हो चुकी है। काफ़ी अच्छे से पक गई है, काफ़ी अच्छा इसका टेक्सचर है। आई होप आपको ये रेसिपी काफ़ी अच्छी लगने वाली है। तो दोस्तों ज़रूर बनाएँ और अपने कमेंट्स मेरे साथ साझा करें कि आपको कैसी लगी ये रेसिपी। यहाँ पर मैं थोड़ी सी हरी मिर्ची लगा रही हूँ इसको डेकोरेट करने के लिए। तो दोस्तों फिर मिलूँगी आपसे बहुत जल्द एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए इंजॉय करें आप चपाती पराठा किसी के साथ भी आलू और गोभी की सब्ज़ी को। तो चलिए फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।